खबर है कुनकुरी की जहां जश्पूर जिले के कुनकुरी तहसील कारयाले में रिश्वत लेने का मामला सामने आया है जिसका वीडियो भी बड़ी तेजी से वाइरल हो रहा है जीहां जानकारी अनुसार जिले के कुनकुरी तहसील कारयाले में दो लोगों की मृत्यू परमान पत्र के नाम पर पांसो पांसो रुपे की रिश्वत लेते हुए लिपिक कैमरे में कैद हुआ है रिश्वत लेते हुए लिपिक का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है मामले की जानकारी SDM को लगने के बाद दिलंबन की कारवाई करने की बात कही गई है कुनकुरी में तहसील कारयाले में रिश्वत लेते हुए पकड़े गए बाबो का नाम नहरूलाल सोनी है दो व्यक्तियों के मृत्यू प्रमान पत्र बनाने के नाम से 5500 रुपे के नोट लेते हुए कैमरे में दिखाई दे रहा है उसमें ये भी कहता सुनाई दे रहा है कि अभी जीतना लेकर आए हो उतना दे दो बाकी बाद में दे दे ना कंडारों का रहने वाला पीडित रामकरन ने अपनी विद्वा बहन कोंदी बाई और मा जोडी बाई का प्रमान पत्र के लिए वकील के माधम से तहसील कारे में आवईदन दिया है जिसके लिए लिपिक ने उससे पैसो की मांग की थी प्रार्थी ने तहसील कारे आले जाकर जैसे ही भेन और मा का अमरित्यू प्रमान पत्र बनवाने के लिए पुछा उससे बाबु नहरूलाल सोनी ने पैसो की मांग की अगर उपे नहीं दिये तो काम नहीं होने की बात लिपिक ने कही थी जियां इस संबन में आरोपी बाबु नहरूलाल सोनी का कहना है कि उसे शड़ेंतर के तहत पसाया जा रहा है मैंने कलेक्टर को पूरी जानकारी दे दी है जबकि वीडियो में साफ दिखा जा सकता है कि आरोपी पैसे लेते दिखाई दे रहा है वहीं कुनकुरी SDM रवी राही बताया कि इस मामले के जांच की जा रही है मैं जैपाल सर्मा चेर्मेन मार्किट कमेटिकर नाल दिवाली के शुब अफसर पर पूरे अर्याना के किसान भाईयों को आठ दिवाईयों को सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत दिपावली की शुब कामना है मार्किट कमेटिकर नाल की चेर्मेन जैपाल शर्मा की और से सभी परदेश वासियों को धन्तेरस शुब दिपावली तता भाईया दोच के हार्दिक हार्दिक शुब कामना है मार्किट कमेटिकर चेर्मेन जैपाल शर्मा कामना करते हैं कि आपका परिवार सभी खुशाल रहे और धन्धाने से भरपूर रहे सभी परदेश वासियों को एक बार फिर से चेर्मेन जैपाल शर्मा की और से आप सब खुद दिपावली की फिरेश उपकामना है पर जो पर दो centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning. A perfect venue for wedding, launching and parties. Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.